मिटाने खबरों का गैप रोज रात आठ बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें Lallantop app.
Shaheen Shah Afridi social media के वीरों और वकार यूनुस की माने तो बहुत बड़े तोप हैं। इन लोगों के मुताबिक शाहीन का खौफ ऐसा है कि उनकी चोट से भारतीय टॉप ऑर्डर बहुत खुश है। वो लोग ऐसा फील ले रहे हैं जैसे ज़िंदगी का सबसे बड़ा दर्द दूर हो गया हो। और इसके पीछे तर्क क्या है? तर्क है कि भारतीय टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज Left arm pacer को नहीं खेल पाते। नमस्ते, माई सेल्फ सूरज और आप देख रहे हैं दी लल्लनटॉप। हाँ तो देवियों और सज्जनों, शाहीन की चोट इस वक्त क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा इशू है। ऐसा हम नहीं, तमाम ट्रेंड्स कह रहे हैं और इन ट्रेंड्स रूपी नदियों का समंदर है भारतीय टॉप ऑर्डर। यहीं आकर ये सारी चर्चाएं खत्म हो रही हैं और इन सभी के मुताबिक शाहीन अफरीदी जो हैं वो होते तो भारतीय टॉप ऑर्डर को ध्वस्त कर देते और आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। जी हाँ, पिछले सेंटेंस में हमने दो बार चर्चा का जिक्र किया क्योंकि एक बार वाली तो चल ही रही है और इस बीच अब आगे बढ़ते हैं विषय की ओर। शाहीन शाह अफरीदी बहुत सही बॉलर हैं, उनकी रिस्पेक्ट है। हम अपने दिन पर वो किसी भी बैटिंग ऑर्डर को ध्वस्त कर सकते हैं। बीते टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हमने इसका नमूना भी देखा जब शाहीन ने अपने चार ओवर में इकतीस रन देकर Rohit Sharma, KL Rahul और Virat Kohli के बड़े विकेट लिए। भारत इस मैच को हार गया। लेकिन क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ कि शाहीन ने इस फॉर्मेट में भारत के खिलाफ सिर्फ यही एक मैच खेला है, यानी यह सैंपल साइज इतना छोटा है कि क्या ही कहें। इसमें वनडे भी जोड़ लें तो कुल दो मैच हो जाते हैं। वनडे फॉर्मेट में शाहीन भारत के खिलाफ Asia Cup 2018 में खेले थे, जहां उनके छः ओवर में बयालीस रन कूटे गए थे। शाहीन को इस रोज़ कोई विकेट नहीं मिला था, यानी कुल दस ओवर में शाहीन ने भारत के खिलाफ बहत्तर रन देकर तीन विकेट लिए हैं। ये हो गए बहुत छोटे से सैंपल साइज वाले शाहीन। अब बात पूरी बहस के दूसरे सिरे Left arm pacers वर्सेज भारतीय बल्लेबाजी की। क्रिक इन्फो नाम की एक वेबसाइट है। हाल ही में इन लोगों ने अपनी वेबसाइट में एक मज़ेदार फीचर डाला है। इसमें कुछ भी पूछो, जिन्न की तरह ये फीचर आपके तुरंत आपके सवाल का जवाब दे देता है। तो इस फीचर से हमने अपने बैटिंग ऑर्डर को लेकर एक अहम सवाल पूछा। सवाल यही था कि साल 2019 से अब तक हमारे धुरंधरों ने Left arm pacers के सामने कैसा प्रदर्शन किया है। लिस्ट का पहला नाम कप्तान Rohit Sharma. रोहित ने Left arm pacers के खिलाफ 50 पारियों में 13 बार आउट होते हुए 348 रन बनाए हैं। ये रन लगभग 27 के एवरेज और 115 के स्ट्राइक रेट से आए हैं। जबकि हमारे दूसरे ओपनर राहुल ने इन पेसर्स के खिलाफ 33 पारियों में 6 बार आउट होते हुए अड़सठ की एवरेज से 408 रन बनाए हैं। यह रन एक सौ सैंतीस की स्ट्राइक रेट से आए हैं। अब नंबर किंग कोहली का। कोहली तो 2019 से खराब फॉर्म में चल ही रहे हैं, ऐसा पूरी दुनिया को लगता है। तो इस दौर में उन्होंने Left arm pacers के खिलाफ 25 से थोड़ी ज़्यादा एवरेज के साथ 14 बार आउट होते हुए कुल तीन सौ चौवन रन बनाए हैं। यानी ऐसे बॉलर्स के खिलाफ रोहित और कोहली को समस्या तो होती है।
लेकिन रुकिए जरा, हमारे पास यही दो बैटर थोड़े हैं। अगला नंबर सूर्य कुमार यादव का, जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल डेब्यू के बाद से ही कमाल कर रखा है। इन्होंने लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ 36 पारियों में 10 बार आउट होते हुए लगभग 148 के बेहतरीन स्ट्राइक रेट से रन बनाए हैं, जबकि उनका एवरेज लगभग उनतीस का रहा है। लेकिन सूर्या के खेलने का तरीका समझने वालों को अच्छे से पता है कि उनके केस में एवरेज बहुत महत्व नहीं रखता, वह कूट कर खेलते हैं और यह कुटाई लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ भी जारी है। बात ऋषभ पंत की करें तो लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ उनका एवरेज 34 का है, जो कि उनके करियर एवरेज लगभग 24 से कहीं ज़्यादा है। लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ 133 से ज़्यादा की स्ट्राइक रेट से खेलने वाले पंत 23 पारियों में चार बार ऐसे पेसर्स का शिकार हुए हैं। इसमें आईपीएल के मैच भी शामिल हैं। हार्दिक पंड्या के स्टेट्स देखें तो उन्होंने लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ कुल इकतीस पारियों में लगभग एक सौ सत्तावन के स्ट्राइक रेट से दो सौ इकहत्तर रन बनाए हैं। नौ बार ऐसे पेसर्स का शिकार हुए पंड्या का एवरेज तीस का रहा है। ये तो ही आंकड़ों की बात, और इन आंकड़ों में ट्रेंट बोल्ट, रिज टोपली और मोहम्मद आमिर समेत दुनिया भर के वो लेफ्ट आर्म पेसर शामिल हैं जिन्होंने कभी न कभी भारत के खिलाफ बॉलिंग की है। इन तमाम लोगों ने किसी न किसी मौके पर भारतीय बल्लेबाजों को परेशान भी किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन क्या इनके हर पूर्णमासी पर आए प्रदर्शन के चलते हम हजारों रन बना चुके अपने बैटिंग ऑर्डर को ही चुका हुआ मान लेंगे? पाकिस्तान ने 2018 Asia Cup में आमिर और शाहीन से ही बॉलिंग शुरू कराई। उन्हें लगा था कि दोनों एंड से लेफ्ट आर्म पेसर्स लगा देंगे तो काम बन जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। Rohit Sharma और शिखर धवन ने पूरे पाकिस्तानी बॉलिंग अटैक की रेल बना दी और यही दोनों लेफ्ट आर्म पेसर सबसे महंगे साबित हुए। यानी तमाम लोगों की तरह हमारे बैटिंग ऑर्डर में भी कमियां हैं, लेकिन वो कमियां परमानेंट नहीं हैं। बात बस इतनी सी है कि जब हमारे बल्लेबाजों का दिन होता है तो उन्हें बॉलर की आर्म से फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर उनका दिन ना हो तो माइकल क्लार्क और जो रूट भी फाइव विकेट हॉल ले लेते हैं। नमस्ते, मैं सूरज हूँ। आपके लिए वीडियो शूट किया था हमारे साथी जतिन ने। The Lallantop देखते रहिए और फटाफट लल्लनटॉप स्पोर्ट्स को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Asia Cup की सारी कवरेज आपको वहीं मिलेगी। शुक्रिया।